फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बैंगन के भरते की नई रेसिपी। फ्रेंड्स, आपने बैंगन का भरता बहुत बार खाया होगा, तो फ्रेंड्स आज आप ना मेरे तरीके से ये बनाकर खाइए गाइस, इतना टेस्टी लगने वाला है कि आपके घर वाले ना उंगलियां चाट चाट के खाएंगे। सच बता रही हूँ गाइस, इसको ना पूरी पराठे से ना इतने मज़ा लगने वाला है ना, बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। तो चलिए दोस्तों, देरी किस बात की, करते हैं अपना video start. Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. सो दोस्तों, बनाते हैं एकदम यमी यमी टेस्टी टेस्टी बैंगन के भरते की नई रेसिपी। सो फ्रेंड्स, बैंगन का भरता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम ले लिए हैं बैंगन। फ्रेंड्स, आप चाहो तो आप बड़े वाले बैंगन भी ले सकते हैं, बट यहाँ पे मैंने छोटे छोटे वाले बैंगन लिए हैं, इसका टेस्ट ही बिल्कुल अलग आता है। तो इनको ना मैं दो तीन बार ना पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले इनको ना अच्छे से एक ना कॉटन का कपड़ा ले लीजिए या फिर कोई किचन की टॉवल होती है ना वो ले लीजिए, जो अच्छे से मतलब ड्राई कर दे ये बैंगन को, यानी कि बिल्कुल पानी को सोख ले। तो इस तरीके से मैं ना ये सारे बैंगन को पोंछ लूँगी। ये देखिए इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहले मैं बैंगन को अच्छे से पोंछ के तैयार कर लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए बैंगन को मैंने अच्छे से ड्राई कर दिया है पोंछ के। अब यहाँ पे हमने ढाई सौ ग्राम बैंगन में चार टमाटर ले लिए बड़े बड़े वाले, और इनको भी मैंने धो लिया था और इनको भी मैं ना अच्छे से ड्राई कर लूँगी एकदम से। ये देखिए इस तरीके से। और यहाँ पे मैंने तीन ही ले लिए हरी मिर्ची, और इनको भी मैंने धो लिया था और इसको भी हम ड्राई कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, सारी चीज़ें अच्छे से ड्राई हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, हम बैंगन को कट करेंगे। तो आपको इस तरीके से एक बैंगन लेना है और बीच में से कट कर देना है, और ये जो डंठल होता है ना इसको निकाल देना है, और इस तरीके से इसको पूरा कट नहीं करना है। ये देखिए इस तरीके से आपको कीड़े देखने हैं, क्योंकि ना बैंगन में बहुत ज़्यादा कीड़े होते हैं। तो मैं ऐसे ही फ्राई करने वाली नहीं हूँ, इनको कट करके ही फ्राई करूँगी, नहीं तो फ्रेंड्स एक आधा कीड़ा चला ही जाता है बैंगन में। इसलिए आपको ना कट करके या तो कट करके भूनना चाहिए आपको बैंगन को, या फिर जैसे भी आप बनाते हो, उबालते हो या फिर फ्राई करते हो, तो आपको जैसे प्रोसेस करना हो ना, बट कट करके करिएगा गाइज। उससे क्या होता है ना कि कीड़े मतलब जो होते हैं ना वो दिख जाते हैं कट करने से, ठीक है। तो फ्रेंड्स, मैं हमेशा जब भी भरता बनाती हूँ ना बैंगन का, तो मैं ज़रूर कट करती हूँ। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैं अच्छे से पहले इनको अच्छे से कट करके तैयार कर लेती हूँ बैंगन को। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए बैंगन अच्छे से कट हो चुके हैं। तो अब यहाँ पर टमाटर की बारी आती है। तो पहले जो टमाटर का ऊपर का पोर्शन होता है ना वो निकाल देंगे, और क्या करेंगे नीचे की साइड से ना हल्का सा कट लगाएंगे, ताकि ना ये जब अच्छे से फ्राई हो जाएंगे ना तो ये छिलने में आसानी हो जाती है। अब यहाँ पे हरी मिर्च को भी कट करेंगे, क्योंकि साबुत डालेंगे तो ये फटने का डर रहता है और जलने का भी डर होता, होता है। तो यहाँ पे क्या करूँगी मैं, इस तरीके से इसका डंठल निकालेंगे और इसका ना इस तरीके से बीच में चीरा लगा देंगे, ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, हमारी सारी चीज़ें तैयार हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। अब इनको हम फ्राई करेंगे, उसके लिए चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है और फ्लेम को ऑन कर दिया। अब यहाँ पे हमने डाल दिया है सरसों का तेल। तो फ्रेंड्स, जो हम बैंगन का भरता बनाने वाले हैं ना, उसको हम फ्राई करके बनाएँगे, तो देखना बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो चलिए दोस्तों, पहले मैं इसको तेल को अच्छे से गर्म होने देती हूँ। लीजिए फ्रेंड्स, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब क्या करेंगे, एक एक पीस उठाएँगे बैंगन का और इस तरीके से इसमें हम डाल देंगे। फ्रेंड्स, ध्यान से डालना, नहीं तो हाथ भी जल सकता है क्योंकि तेल ज़्यादा गर्म होता है। और हमने पता है ड्राई क्यों करे थे ये, क्योंकि जब हम फ्राई करेंगे ना तो इसमें पानी की छींटे बिल्कुल ना जाए, इसलिए हमने इसको ना ड्राई करे थे सारी चीज़ों को। अब यहाँ पे हम टमाटर भी डाल देंगे और जो हरी मिर्ची थी ना वो भी डाल देंगे। ये तीनों चीज़ ना एक साथ इसको फ्राई कर लेंगे इस तरीके से। पहले मैं उलट पलट कर लेती हूँ करछली से, ये देखिए इस तरीके से। तो चलिए दोस्तों, पहले क्या करेंगे, अब इनको ना दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। लीजिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं टमाटर ना बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं, टमाटर और हरी मिर्ची। तो सबसे पहले यहाँ पे हम टमाटर निकाल देंगे और आप देख देख सकते हैं कि ऊपर से ये इसका ना छिक्कल भी अपने आप से ही निकल रहा है, ये देखिए। ठीक है, तो सारे टमाटर इस तरीके से मैं निकाल दूँगी तेल निचोड़ के। और यहाँ पर हरी मिर्ची भी हम निकालेंगे क्योंकि हरी मिर्ची भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है, ये देखिए। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने ये हरी मिर्ची और टमाटर निकाल दिए हैं। अब जो हमारे जो बैंगन बचे हुए हैं ना, इनको भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, बहुत ही अच्छे से हमारे बैंगन भी फ्राई हो चुके हैं। कलर देख रहे हैं आप फ्रेंड्स, इतना ही कलर आना चाहिए इन बैंगनों में, बहुत ही सौंधा सौंधा टेस्ट आता है। तो चलिए दोस्तों, पहले मैं इनको निकाल देती हूँ। और फ्रेंड्स, सही बता रही हूँ, अगर आप फ्राई करके बनाएंगे ना बैंगन का भरता अलग ही टेस्ट आता है, क्योंकि हमने जो टमाटर और हरी मिर्च और ये बैंगन फ्राई करें ना, ऐसे सौंधा सौंधापन आ जाता है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, मैंने ये सारी चीज़ें निकाल दी हैं प्लेट में और ये ना बहुत ज़्यादा गर्म हो रही हैं। तो मैं इसको टच करके देख रही हूँ तो मुझे ना बहुत जल जल रहा है। तो चलिए पहले दोस्तों इसको ना अच्छे से ठंडा होने देते हैं हम सारी चीज़ों को। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, बहुत ही अच्छे से ना ठंडा हो चुका है। अब मैं इनके छिक्कल निकाल रही हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे हम ये जो बैंगन है ना, बैंगन के छिक्कल निकाल देंगे। ये देखिए, बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, झटपट से देखो बढ़िया से निकल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बैंगन के छिक्कल निकाल दिए हैं। अब यहाँ पे टमाटर के भी छिक्कल निकाल देंगे, ये देखिए इस तरीके से। फ्रेंड्स, इस तरीके से ज़रूर बनाना, बहुत ही आपकी जो बैंगन का भरता है ना सौंधा सौंधा बनेगा, बहुत ही टेस्ट बढ़ के आता है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, सारी चीज़ों का अच्छे से छिक्कल निकाल दिया है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले एक मैशर ले लेंगे। जैसे मैशर नहीं होता जो आलू मैश करने वाला, उस मैशर से ना इसको अच्छे से मैश करेंगे इस तरीके से। आप चाहो तो हाथ से भी मैश कर सकते हैं, बट जो ये मैशर होता है ना, इससे बहुत ही अच्छे से मैश हो जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो ये देखिए इस तरीके से। तो चलिए दोस्तों, इसी तरीके से ना मैं आ, सारी चीज़ों को अच्छे से मैश करके तैयार कर लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए, सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से मैश हो चुकी हैं परफेक्ट तरीके से, ये देखिए, है ना।
अब यहाँ पे हमें क्या करना है सबसे मेन पॉइंट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना मैंने बहुत सा मतलब तीन चार प्याज ना मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट करके तैयार रखी थी। तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी प्याज सबसे पहले मैं इसमें ही डाल दूँगी। फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है यहाँ पे। तो यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देंगे। तो हम इसकी चाट बनाने वाले नहीं है फ्रेंड्स, बनाएंगे बैंगन का भरता। बट जब हम इस तरीके से कच्ची प्याज डालते हैं ना, तो जब बाद में जब खाने में कच कची आती है ना, बड़ा टेस्टी लगता है सच में गाइज। तो ये वाला प्रोसेस ज़रूर करना। तो ये सारी चीज़ें मिल चुकी हैं अच्छे से। तो चलिए भरता बनाते हैं, उसके लिए चलते हैं गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स गैस पे हमने फिर से कढ़ाई में तेल डाल दिया है। तो अब इसको तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। सो फ्रेंड्स ये लीजिए तेल बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे एक चम्मच जीरा डालेंगे और हींग डाल देंगे और इसको अच्छे से तड़कने देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना अदरक लहसुन का मैंने पेस्ट बना के रख रखा था, यानी कद्दूकस करके रखा था, वो डाल देंगे यहाँ पे और अच्छे से हम इसको मिलाते हुए भूनेंगे। तो चलिए दोस्तों पहले इसको अच्छे से भून लेते हैं। सो फ्रेंड्स अदरक लहसुन ना बहुत ही अच्छे से भून के तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे हम प्याज भी डाल देंगे, जो बाकी की बची हुई प्याज थी ना वो डाल देंगे। डालने के बाद ना इसको अच्छे से मिलाएंगे। अच्छा गाइस जब भी बैंगन का भरता बनाओ ना तो प्याज भरपूर डालना, सच में बड़ा टेस्टी स्वाद बहुत अच्छा आता है प्याज का, ठीक है। तो चलिए पहले हम प्याज को भी अच्छे से भून लेते हैं। सो फ्रेंड्स प्याज अच्छे से भुन चुकी है। तो यहाँ पे ना दो ना मैंने साबित लाल मिर्च ने छोटे छोटे पीसेस में कट करके रख ली थी और वो डाल दिएगा। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है, देखने में बहुत सुंदर लगती है। और इसको अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पर ड्राई मसाले ऐड करेंगे तो आधी चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल दिया है फ्रेंड्स, और एक चम्मच भर के डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और फ्रेंड्स यहाँ पे एक चम्मच भर के डाल देंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे हम जीरा पाउडर, और फ्रेंड्स आधा ही चम्मच डाल देंगे यहाँ पे किचन किंग मसाला। और फ्रेंड्स अब क्या करेंगे, इन सारे मसाले को अच्छे से मिला लेंगे पहले। अब हमारे मसाले जले ना, उसके लिए क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे। ये लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा सा हमने पानी डाल दिया है, इसको अच्छे से मिला लेंगे और इस मसाले को ना अच्छे से हम भुनने देंगे। सो फ्रेंड्स ये लीजिए बहुत ही अच्छे से हमारा मसाला भुन गया है। आप कलर देख सकते हैं मसाले का परफेक्ट। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पे हम डाल देंगे ये बैंगन। ये देखिए बैंगन डालने के बाद ना गाइस इसको ना अच्छे से हम मिला लेंगे मसाले में। तो फ्रेंड्स देखते ही ना मुंह में आ रहा होगा आपके मुंह में पानी, सच में बता रही हूँ गाइस, क्योंकि मेरे खुद मुंह में पानी आ रहा है, मैं आपको क्या ही बताऊँ। तो अब यहाँ पे स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। नमक डालने के बाद गाइस इसको ना अच्छे से मिलाएंगे और फ्रेंड्स इसको ना हम एक मिनट तक ना अच्छे से लो फ्लेम पे भुनने देंगे। लीजिए फ्रेंड्स एक मिनट हो चुका है और मसाले में ना बहुत ही अच्छे से ये भरता भुन चुका है, क्योंकि ज़्यादा हमें मेहनत नहीं लगी है, क्योंकि हमने ऑलरेडी पहले ही फ्राई कर रखा था। अब यहाँ पे हम आधा नींबू ले लेंगे और अच्छे से निचोड़ देंगे। और फ्रेंड्स नींबू का बड़ा टेस्टी लगता है। अगर फ्रेंड्स आपके पास नींबू ना हो ना तो आप यहाँ पे अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसको हमने अच्छे से मिला दिया है। तो लीजिए फ्रेंड्स हमारा एकदम यमी यमी टेस्टी टेस्टी बैंगन का भरता एकदम स्पाइसी चटपटा बनके तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ना कितना यम लग रहा है। तो चलिए दोस्तों फ्लेम को कर देते हैं ऑफ, फटाफट से एक बाउल में इसको सर्व कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स ये लीजिए गर्मा गर्म हमारा चटपटा स्पाइसी एकदम यमी यमी टेस्टी टेस्टी बन के तैयार हो चुका है बैंगन का भरता।
लग रहा है ना गाइस, मुंह में आ गया ना पानी। तो चिंता मत करिए, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे ना तो पूरा घर उंगलियां चाट चाट के खाएगा। आप इसको चावल, रोटी, पराठा किसी से भी खा सकते हैं, बट गाइस मैंने तो इसको पराठे से इंजॉय किया था, बहुत ही लाजवाब बन रहा था और मेरे घर में ना सबको पसंद आया फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स आज की हमारी ये बैंगन के भरते की रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, भर भर के लाइक कर देना और फ्रेंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सके और एंजॉय कर सके। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच। बड़े हो तो आशीर्वाद देना, ढेर सारा प्यार देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.